दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे समसामयिक घटना चक्र GS दृष्टि के भारतीय इतिहास के अंतर्गत मध्यकालीन भारत के इतिहास का भाग पाँच, जिसमें आज की वीडियो में हम मुगलकालीन प्रशासन, मुगलकालीन संगीत एवं चित्रकला तथा साहित्य, प्रमुख विदेशी यात्री और गुरु नानक देव तथा सिख धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। ये वीडियो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो भारतीय इतिहास के अंतर्गत मध्यकालीन भारत के इतिहास का पांचवा भाग। दोस्तों इसमें सबसे पहले हम मुगलकालीन प्रशासन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। दोस्तों मुगल प्रशासन में या मुगलकालीन प्रशासन में मीर बख्शी का पद बहुत ही महत्वपूर्ण होता था। आइए देखते हैं मीर बख्शी क्या है। दोस्तों मीर बख्शी मुगलकालीन प्रशासन में सैन्य विभाग का प्रधान होता था और सरखत नामक प्रमाण पत्र पर हस्ताक्षर करता था और दोस्तों सैनिकों का मासिक वेतन निर्धारित करता था। इसके अलावा प्रांतों के जो बख्शी होते थे इसके नियंत्रण में, यानी प्रांतों के बख्शी जो थे वो मीर बख्शी के नियंत्रण में होते थे। भू राजस्व अधिकारियों का पर्यवेक्षण करता था, सैन्य विभाग के वेतन के लिए उत्तरदायी होता था। इसके अलावा वेतनाधिकारी जो है सर जदुनाथ सरकार के अनुसार जो वेतनाधिकारी होते थे इनका नियमित और अस्थायी कार्य नहीं होता था। तो मीर बख्शी मुगलकालीन प्रशासन में सैन्य विभाग का प्रधान होता था। अब आइए देखते हैं दोस्तों घुड़सवार सैनिक के बारे में। देखिए घुड़सवार सैनिक में अहदी होता था जो बादशाह द्वारा नियुक्त सैनिक होता था और ये बादशाह के अंगरक्षक यानी बॉडीगार्ड के रूप में कार्य करता था। दाखिली तो ये बादशाह द्वारा भर्ती सैनिक होता था और मनसबदारों की सेवा में होता था। तो घुड़सवार सैनिकों में दो प्रकार के सैनिक थे, अहदी और दाखिली, और इसमें अहदी बादशाह के द्वारा नियुक्त सैनिक होते थे और ये बादशाह के अंगरक्षक के रूप में कार्य करते थे। दूसरा जो दाखिली होते थे ये बादशाह द्वारा भर्ती सैनिक होते थे और मनसबदारों की सेवा में होते थे। आइए देखते हैं दोस्तों मदद ए माश के बारे में। दोस्तों मदद ए माश क्या था? तो मदद ए माश विद्वानों और धार्मिक व्यक्तियों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदान भूमि को कहा जाता था और इसको एक अन्य नाम सयूरगल के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों सद्र क्या होता था? तो दान दी जाने वाली समस्त भूमि का निरीक्षण करता सद्र होता था और मदद ए माश जो भूमि होती थी उसका स्थानांतरण नहीं किया जा सकता था और इसके अलावा अनुदान ग्राही के पास ये वंशानुगत रूप से हस्तांतरित होती थी। तो मदद ए माश विद्वानों और धार्मिक व्यक्तियों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदान भूमि होती थी और इसके स्थानांतरण का अभाव होता था और अनुदान ग्राही के पास ये वंशानुगत रूप से चलती रहती थी।
मनसबदारी व्यवस्था तो आप जानते हैं कि मुगल काल में मनसबदारी व्यवस्था बहुत ही महत्वपूर्ण थी। इसमें दोस्तों 33 वर्ग और कुल छाछठ प्रचलन में थे मनसबदारी व्यवस्था में, जबकि कुल 33 वर्ग थे। कभी-कभी मनसबदारी व्यवस्था में मशरूत अथवा सशर्त पद भी होते थे और अकबर द्वारा अपने शासनकाल के 40वें वर्ष में जात और सवार दोहरी व्यवस्था लागू की गई थी। पहली कोटि क्या थी दोस्तों? पहली कोटि जो थी वो जात के अनुरूप होती थी, दूसरी कोटि जो थी वो आधे सवार होते थे और तीसरी कोटि में आधे से भी कम सवार होते थे। दोस्तों सवार पद जात पद से कभी ऊपर नहीं हो सकता था, तो सवार पद याद रखिएगा जात पद से कभी ऊपर नहीं हो सकता था। और इसके अलावा सैन्य और असैन्य अधिकारियों का एक ही सेवा संवर्ग में लाना इसका प्रमुख कार्य था। अब सिक्कों के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों मुगल काल में टकसालों में सोने, चांदी और तांबे के सिक्कों की ढलाई होती थी और अकबर द्वारा, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, बार-बार परीक्षाओं में पूछा गया है, आप इसे तैयार कर लीजिए। अकबर द्वारा राम सीता या राम सिंह की आकृतियों वाले सिक्के चलाए गए और राम सिया देवनागरी लिपि में लेख से युक्त सिक्के अकबर के द्वारा चलाए गए। दाम क्या था? तो दोस्तों दाम जो है वो तांबे का सिक्का होता था और रुपए के चालीसवें भाग के बराबर होता था। जहांगीर, दोस्तों जहांगीर ने अपने सिक्कों पर अपनी आकृति अंकित करवाई थी और कुछ सिक्कों पर जहांगीर के साथ नूरजहां का नाम भी अंकित था। हाथ में शराब का प्याला लिए हुए आकृति जहांगीर के सिक्कों पर अंकित कराई गई थी। अब आइए देखते हैं दोस्तों मुगलकालीन संगीत एवं चित्रकला के बारे में। दोस्तों संगीत जो है ये अकबर के शासनकाल में संगीत का विकास बहुत ही महत्वपूर्ण हुआ था और तानसेन जो थे ये अकबर के दरबार के प्रमुख ध्रुपद गायक थे और ये अकबर के दरबार के प्रसिद्ध संगीतज्ञ थे। तो अकबर के दरबार में तानसेन प्रमुख ध्रुपद गायक और दरबार के प्रसिद्ध संगीतज्ञ थे। तानसेन के बारे में कुछ और जानकारी कर लेते हैं। तानसेन का मूल नाम दोस्तों रामतनु पांडे था और ये अकबर के नवरत्नों में से एक थे। अकबर के दरबार से पहले ये रीवा के राजा रामचंद्र के दरबार में रहते थे और अकबर द्वारा इनको यानी तानसेन को अकबर द्वारा कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि प्रदान की गई। और दोस्तों मोहम्मद शाह रंगीला ने ख्याल गायन को लोकप्रिय बनाया। औरंगजेब ने संगीत पर पाबंदी लगा दी क्योंकि ये संगीत जो है इस्लाम विरोधी मानकर औरंगजेब ने इस पर पाबंदी लगाई, जबकि औरंगजेब स्वयं एक कुशल बीड़ा वादक भी था।
अब आइए देखते हैं दोस्तों चित्रकला के बारे में। तो चित्रकला दोस्तों मुगल शैली का प्रारंभ करता मुगल काल में हुमायूं को माना जाता है। चित्रकला की शुरुआत या मुगल शैली चित्रकला का प्रारंभ करता हुमायूं को माना जाता है। हुमायूं के प्रसिद्ध चित्रकारों में मीर सैयद अली और ख्वाजा अब्दुस समद विख्यात हैं। अकबर के चित्रकारों में देखिए, अकबर के प्रमुख चित्रकारों में दसवंत और बसावन हैं। दसवंत ने दोस्तों आत्महत्या कर ली थी और बसावन और दसवंत अकबर के प्रमुख चित्रकार थे। जहांगीर दोस्तों, जहांगीर का काल चित्रकला का स्वर्णकाल माना जाता है और इसके समय के जो चित्रकार थे अबुल हसन, जिसको कि उसने नादिर उज जमा की उपाधि दी थी और उस्ताद मंसूर नादिर उल अस्र की उपाधि धारण करने वाला था। और अन्य तथ्यों में दोस्तों मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल जहांगीर का शासनकाल माना जाता था और जहांगीर जो था ये चित्रकला का स्वयं भी कुशल पारखी था। मुगल कालीन साहित्य से भी कई प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों मुगल कालीन साहित्य की बात करें तो फारसी जो थी वो मुगलों की राजभाषा थी। फारसी मुगलों की राजभाषा थी और नस्तालिक जो थी ये फारसी लिपि होती थी जिसमें फारसी भाषा लिखी जाती थी। तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपसे अगर जो पूछा जाए कि मुगलों की राजभाषा क्या थी तो ये फारसी थी, न कि तुर्की या उर्दू। तो सही उत्तर है मुगलों की राजभाषा आपकी फारसी थी और नस्तालिक जो है फारसी लिपि को कहा जाता है। अब आइए दोस्तों देखते हैं मुगल कालीन साहित्य के बारे में। मुगल कालीन साहित्य में एक महत्वपूर्ण रचना हुमायूं नामा बहुत ही महत्वपूर्ण है। हुमायूं नामा की रचना गुलबदन बेगम जो कि बाबर की पुत्री थी उन्हों उनके द्वारा की गई और गुलबदन बेगम द्वारा बाबर और हुमायूं का इतिहास भी लिखा गया। दोस्तों हुमायूं और कामरान के मध्य युद्ध का वर्णन भी इन्होंने किया है और गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा की रचना अकबर के आदेश पर किया था। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। ये देखिए गुलबदन बेगम बाबर की पुत्री थी और इनकी प्रसिद्ध रचना हुमायूं नामा है। इसमें बाबर और हुमायूं का इतिहास है। हुमायूं और कामरान के मध्य युद्ध का वर्णन इसमें किया गया है और हुमायूं नामा को अकबर के आदेश पर लिखा गया था। दोस्तों कुछ प्रमुख पुस्तकें और उनके लेखक जहां से बार-बार प्रश्न पूछे जाते हैं जिनको आपको तैयार करना जरूरी है। तबकाते अकबरी निजामुद्दीन अहमद, तारीख शेरशाही अब्बास खां शेरवानी, इसके अलावा ताजुल मासिर हसन निजामी की रचना है, कानून ए हुमायूनी ख्वांदमीर और नुस्खा ए दिलकुशा भीमसेन की रचना है। दोस्तों इसके अलावा आलमगीर नामा, आलमगीर नामा जो है मिर्जा मोहम्मद काजिम, सियार उल मुतखरीन ये गुलाम हुसैन, आलमे सालेह मोहम्मद सालेह, शाहजहां नामा इनायत खां, चाह, चहार चमन चंद्रभान ब्राह्मण और इकबाल नामा जहांगीरी मोतमिंद खां की रचना है। तो ये मुगलकालीन साहित्य की प्रमुख रचनाएं थीं और इसके लेखकों के नाम आपने जान लिया। इसके अलावा दोस्तों देखिए, अब्दुल हमीद लाहौरी ने पादशाहनामा की रचना की, अबुल फजल ने अकबरनामा, केशवदास ने दोस्तों रामचंद्रिका और केशवदास की एक अन्य कृति रसिक प्रिया है। तो याद रखिए, अब्दुल हमीद लाहौरी की रचना पादशाहनामा, अबुल फजल की अकबरनामा, केशवदास की रामचंद्रिका और केशवदास की ही रसिक प्रिया है। आइए कुछ विदेशी यात्रियों के वर्णन देख लेते हैं। एक प्रमुख विदेशी यात्री ट्रेवर्नियर या ट्रेवर्नियर था, जो कि शाहजहां के शासनकाल में भारत की यात्रा किया। तो विदेशी यात्रियों में ट्रेवर्नियर शाहजहां के शासनकाल में भारत आया। ये पेशे से जौहरी था और इसने छह बार भारत की यात्रा की और इसकी पुस्तक है ट्रेवल्स इन इंडिया। तो दोस्तों ट्रेवल्स इन इंडिया ट्रेवर्नियर की पुस्तक है, जो कि शाहजहां के शासनकाल में भारत आया था। अब आइए देखते हैं दोस्तों प्रमुख विदेशी यात्री और उनके वृत्तांत या वर्णन के बारे में। दोस्तों मनुची एक विदेशी यात्री था। मनुची, देखिए मनुची एक इटालवी यात्री था और दारा शिकोह की सेवा इसने तोपची के रूप में की थी। बाद में इसने चिकित्सक का पेशा अपना लिया था। और दोस्तों स्टेरियो दो मोगोर यानी मुगल इंडिया इसका संस्मरण है और ये सत्रहवीं शताब्दी में भारत का दर्पण माना जाता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखिए मुगल काल में विविध प्रश्नों को, अगर जो हेमू या हेमराज के बारे में, दोस्तों तत्कालीन स्रोतों में हेमू या हेमराज का नाम बक्काल आता है। रेवाड़ी में शोरे का व्यापारी था और इस्लाम शाह की सेवा में था। आदिल शाह के समय इसका सम्मान और कद बढ़ा और वजीर और सेनापति बना। तरदी बेग को परास्त कर इसने विक्रमादित्य यानी विक्रमजीत की उपाधि धारण की थी। विदेशी यात्रियों में दोस्तों प्रमुख विदेशी यात्रियों में देखिए इसमें हाकिंस, ये भारत में सोलह सौ आठ से सोलह सौ ग्यारह शासनकाल, टॉमस रो सोलह सौ पंद्रह से सोलह सौ उन्नीस, मनुची सोलह सौ तिरपन से सत्रह सौ आठ और राल्फ फिंच पंद्रह सौ पचासी से पंद्रह सौ छियासी ये भारत में यात्रा अवधि रही इन विदेशी यात्रियों की। इसके अलावा कुछ प्रमुख प्रश्न युद्धों से पूछा जाता है तो क्रम याद कर लीजिए। खानवा का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ सत्ताईस में। घाघरा का युद्ध उसके बाद पंद्रह सौ उनतीस में, फिर चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में और लास्ट में सामूगढ़ का युद्ध हुआ था सोलह सौ अट्ठावन में। अब आइए देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण है ये अमरम क्या है। दोस्तों अमरम जो है ये देखिए विजयनगर में नायकों को राजा द्वारा वेतन के बदले या उनकी अधीनस्थ सेवा के रख रखाव के लिए दिया जाने वाला विशेष भूखंड, इसको अमरम कहा जाता था। मोकासा तो मराठा शासन में चौथ की आय का छाछठ प्रतिशत मराठा सरदारों को घुड़सवार रखने के लिए देय जो था उसको मोकासा कहा जाता था। सूरत बंदरगाह का अन्य नाम बाबुल मक्का या मक्का द्वार भी है।
तो क्योंकि सूरत से ही मक्का जाने का जो है ये रास्ता मिलता था। अब आइए देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। प्रसिद्ध भारतीय हीरे कोहिनूर के संबंध में जानकारी देने वाले विदेशी यात्री का नाम क्या है? तो ये ट्रेवर्नियर था। भारतीय व्यापारिक जहाज़ों पर काम करने वाले कर्मचारी का नाम क्या था? मौलिम। मौलिम तारों तथा सूर्य की स्थिति का पता लगाता था कैसे? गोलाकार यंत्र से। मराठों के होलकर वंश की शासिका कौन थी? अहिल्याबाई। मराठा छत्रपति राजाराम की पत्नी का नाम क्या था? ये थी ताराबाई। और गोंडवाना के हिंदू राज्य की योग्य शासिका दुर्गावती थी। अब आइए देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य इसमें घटनाएं और संबंधित शासकों के बारे में। हल्दी घाटी का युद्ध दोस्तों अकबर और राणा प्रताप के बीच हुआ था। बिलग्राम का युद्ध ये हुमायूं संबंधित शासक था, हुमायूं और शेरशाह के बीच में हुआ था। खुसरो का विद्रोह जहांगीर इससे संबंधित था। और खानवा का युद्ध बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ था। अब आइए देखते हैं दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण गुरु नानक देव एवं सिख धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। सबसे पहले गुरु नानक जी के बारे में जानते हैं। दोस्तों गुरु नानक देव का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में तलवंडी ननकाना साहिब में, जो कि वर्तमान में पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के ननकाना साहिब जिले में स्थित है और पूर्व में ये शेखपुरा जिले का भाग था। एक महत्वपूर्ण तथ्य, वर्ष 2019 में गुरु नानक की 550वीं जयंती प्रकाश वर्ष का आयोजन किया गया। और दोस्तों चौदह सौ उनहत्तर में गुरु नानक देव का जन्म हुआ था और इनकी मृत्यु पंद्रह सौ उनतालीस में डेरा बाबा करतारपुर में हुई थी। और दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, इनकी शिक्षाएं हैं, ये एकेश्वरवाद में विश्वास और निर्गुण ब्रह्म की उपासना पर बल देते थे। रचनाओं में शबद और जपजी साहिब हैं और इनका महत्वपूर्ण कथन है कि ईश्वर केवल मनुष्य के सद्गुण को पहचानता है, उसकी जाति नहीं पूछता, क्योंकि दूसरे लोक में कोई जाति नहीं होती है। जो सबसे महत्वपूर्ण तथ्य है गुरु नानक देव जी के बारे में, सिकंदर लोदी जिसका समयकाल चौदह सौ नवासी से पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी के समय इन्होंने सिख धर्म की स्थापना की। उस समय सुल्तान सिकंदर लोदी था। गुरु का लंगर नामक मुक्त सामुदायिक रसोई की शुरुआत की। उदासी नामक धर्म प्रचारक यात्रा का प्रारंभ किया और संसार के नौ क्षेत्रों यानी नौ खंडों में यात्रा गुरु नानक देव ने की थी। अब आइए सिख गुरु परंपरा के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले इसमें हम गुरु अंगद के बारे में जानेंगे। दोस्तों देखिए गुरु अंगद, इनका समयकाल पंद्रह सौ उनतालीस से पंद्रह सौ बावन रहा। इनका मूल नाम भाई लहना था। गुरु नानक द्वारा उत्तराधिकारी इनको घोषित किया गया और ये द्वितीय सिख गुरु नियुक्त किए गए। दोस्तों देखिए गुरु अंगद ने या इनका मूल नाम जो लहना था, स्थानीय भाषा में गुरु नानक के उपदेशों का इन्होंने संकलन किया और गुरु अंगद को गुरुमुखी लिपि का जनक भी कहा जाता है।
अब इसके बाद दोस्तों सिख गुरु परंपरा से संबंधित अन्य तथ्यों के बारे में जानते हैं। गुरु अमरदास, इनका समयकाल है पंद्रह सौ बावन से पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी। दोस्तों गुरु अमरदास ने धार्मिक साम्राज्य को बाईस गद्दियों यानी मंजियों में बांटा और सिख विवाह परंपरा आनंद कारज और सरल विवाह पद्धति लवन का प्रचलन किया। अगले गुरु हैं गुरु रामदास। इन्होंने गुरु रामदास पंद्रह सौ चौहत्तर से पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी अमृतसर, जो कि मूल नाम इसका रामदासपुर था, उसकी स्थापना इन्होंने की। और ये जो था अकबर द्वारा प्रदान की गई पाँच सौ बीघा जमीन पर गुरु रामदास ने अमृतसर नामक शहर की स्थापना की थी। दोस्तों इस यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर जो भूमि अकबर ने दान दी थी उसमें एक प्राकृतिक तालाब भी था जिसमें अमृतसर जिसको कहा जाता है। और इसके अलावा इन्होंने गुरु पद को पैतृक बनाया था। अगले सिख गुरु हैं गुरु अर्जुन देव, पंद्रह सौ इक्यासी से सोलह सौ छह ईस्वी। इन्होंने आदि ग्रंथ का संकलन किया। अमृतसर में दरबार साहिब या हरमंदर साहब की स्थापना की। तरन तारन और करतारपुर नगर बसाए। और इसके अलावा विद्रोही मुगल राजकुमार खुसरो की सहायता करने पर जहांगीर द्वारा इनको कैद और फांसी की सजा दी गई थी। अब अगले गुरु हैं गुरु हरगोबिंद, सोलह सौ छह से सोलह सौ चौवालीस ईस्वी। दोस्तों गुरु हरगोबिंद ने अकाल तख्त की स्थापना और सिखों को एक लड़ाकू जाति में बदला और अमृतसर की रक्षा के लिए लोहगढ़ किले का निर्माण कराया। पीरी और मीरी दो अस्त्र क्रम से आध्यात्मिक और सांसारिक प्रभुत्व के पूरक हैं। और इसके अलावा गुरु हरगोबिंद के द्वारा कीरतपुर नगर की स्थापना की गई। अगले गुरु गुरु हर राय हैं, सोलह सौ चौवालीस से सोलह सौ इकसठ ईस्वी। इन्होंने दारा शिकोह का समर्थन किया और औरंगजेब के बुलावे पर पुत्र राम राय को भेजा था। अगले गुरु हैं गुरु हरकिशन, सोलह सौ इकसठ से सोलह सौ चौंसठ। ये सबसे कम अवधि दोस्तों के गुरु रहे और आठ वर्ष से कम आयु में चेचक से इनकी मृत्यु हो गई और गुरु हरकिशन को बाल गुरु उपनाम से जाना जाता है। अगले गुरु थे गुरु तेग बहादुर। दोस्तों सोलह सौ चौंसठ से सत्रह सौ पचहत्तर इनका समयकाल रहा। गुरु तेग बहादुर के द्वारा आनंदपुर साहिब की स्थापना की गई। किसानों का नेतृत्व और कश्मीरी ब्राह्मणों के लिए संघर्ष इन्होंने किया। आगरा, प्रयाग, बनारस, सासाराम, पटना, मुंगेर, ढाका और असम की यात्रा की और इस्लाम न स्वीकार करने पर औरंगजेब द्वारा इनको मृत्युदंड दिया गया और शहीद स्थल पर शीशगंज साहिब गुरुद्वारा चांदनी चौक दिल्ली स्थित है। अब आगे आइए देखते हैं गुरु हर गुरु गोबिंद सिंह के बारे में। दोस्तों गुरु गोबिंद सिंह इनका समयकाल सोलह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ आठ ईस्वी रहा और तेरह अप्रैल सोलह सौ निन्यानवे को बैसाखी के दिन आनंदपुर साहिब में इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की। इस इनके द्वारा गुरु गोबिंद सिंह के द्वारा धर्माचार पाहुल का प्रवर्तन किया गया और नाम के साथ सिंह और कौर लगाने का प्रारंभ गुरु गोबिंद सिंह के द्वारा किया इसके अलावा गुरु गोविंद सिंह की रचनाएं जफरनामा, विचित्र नाटक और चंडी दीवार हैं। और पांच ककार, कड़ा, कृपाण, कंघा, केस और कच्छा का प्रयोग इन्होंने अनिवार्य कर दिया था। इसके अलावा गुरु गोविंद सिंह दोस्तों, गुरु गोविंद सिंह ने निर्मल की स्थापना, जो कि सिख शिक्षकों की दी जाने वाली पदवी थी, उसकी स्थापना की। और दोस्तों बहादुर शाह जो शासक था, बादशाह था, उससे संधि करके गुरु गोविंद सिंह ने एक बड़ा मनसब प्राप्त किया और उसके साथ दक्षिण अभियान पर भी गए। इसके अलावा नांदेड़ महाराष्ट्र में एक अफगान शासक द्वारा गुरु गोविंद सिंह की हत्या कर दी गई और समाधि स्थल पर हजूर साहिब गुरुद्वारा निर्मित किया गया है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो समसामयिक घटना चक्र GS दृष्टि, भारतीय इतिहास के अंतर्गत मध्यकालीन भारत के इतिहास का पांचवा भाग, जिसमें आज आपने मुगलकालीन प्रशासन, संगीत, चित्रकला, साहित्य और मुगल काल में आए प्रमुख विदेशी यात्री तथा गुरु नानक देव और सिख धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को आपने पढ़ा, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।